moving to the next chemical property students in this lecture we are having reaction with carbon disulfide or I can say this is mustard oil test क्या होता है बच्चों ये भी हमारे पास primary scan treat tertiary को फिर से बच्चों distinguish करने की next method है हमने हिंस्बग रेजेंट से उसको distinguish किया हमने होफमें रेजेंट से उसको distinguish किया now we are doing mustard oil test क्या होता है हमारे पास ये लीजे सथ हमने primary amine लिये ये primary amine है इसकी reaction हमने बच्चों CS2 से करवाई है किसे करवाई है हमने carbon disulfide से करवा दिये ये कुछ है इसको हम S से भी लिख सकते हैं बच्चों कोई problem नहीं है ठीक है जी carbon disulfide से करवाई है तो हमारे पास क्या बनता है इस case में हमारे पास कुछ ऐसा बनेगा ये carbon एक हैच ले लेगा ये एस पर कुछ negative है इस पर कुछ positive है पार्शल नेगेटिव पार्शल पॉजटीव बच्चों करेक्टर हमने पढ़ाया तो एक हाइडरोजन acidic hydrogen ये ले लेगा और carbon के साथ क्या बन जाएगा बच्चो एन एच आर एन एच आर जो है वो इसके साथ से ला गया carbon के साथ और यहां पर एच पॉजटीव जो था जो acidic nature वाला जो hydrogen था वो simply इस नेगेटिव यानि sulfur ने ले लिए ठीक है यह हमारे पास बन गया और next बच्चों इसकी reaction हमने किससे करवाने गया है HgCl2 से इसको warm करना यह पूरी रेक्शन को हमने क्या करना है warm करना गरम करना हलका सा तो हमारे पास जो बनेगा वो क्या बनेगा र एन si s but is this is alkyl isocyanide यह क्या बन गया है isocyanide sulfide बन गया हमारे पस ठिक है और इसकी जो smell होती है बच्चों वो किस तरह की होती है मस्टड ऑयल की हमारे पास आती है कुछ unpleasant संस् franchis my ultimate kdo Il Kin구로 कुछ कुछ इसमें क्या अच्छा लगता है पर ज'सको और कुछ धुक को ध्री MBA कौने बहुत है अधस्य चीज ते किया बनते हैं ब्लैक पर यिदि इसके भी बनते हैं हमारे पस हमंदी रेक्शन में प्राइमरी एमीन इस डैक्ट विद कार्बन सिलफाइड और अब यह इसके बशन भीद देसा इंत्रमेंटर प्रड़क्ट इस फॉर्म फॉर्दर रेक्शन विद एचजी को एकशन विद ए यही हम डू डिग्री देख लेते हैं इसकी रेक्शन किसे करवा नहीं है बच्चो यह लीजिए ऐसे करवा देंगे ठीक है अब हमारे पास यहां पर सेम वैसे डिक्टो यह यहां पर अपने पास ले लेगा इस कारवन केरी सम पॉजटिव चार्ज अंडिस सलफर केरी सम नेगटिव चार्ज ठीक है बचो यह समझने के लिए हम यहां पर यह पॉजटिव नेगटिव डालते होते हैं कुछ पार्शल नेचर होता है पॉजटिव का कुछ नेगटिव क ठीक है ताकि reaction को हमको cram ना करना पड़े तो यहां से h positive होता है यहां पर h भी क्या है positive है वो किस से जाकर attach हो जागा negative से यह s ने h ले लिया बात clear हो रही होगी I hope तो बचा गया बचा हमारे पास बच्चो यहां पर nr2 बचा यह दिखे यहां पर dual इसकी बच्चो एच जी सी एल टू से reaction करवाते हैं तो reaction नहीं हो पाएगी because it does not have any acidic hydrogen इसके पास acidic hydrogen नहीं है ठीक है इसके पास acidic hydrogen नहीं है यह hydrogen बच्चो acidic नहीं होती हमको पता है acidic hydrogen कौन सी होती है हमने पहले भी बात किया है कि जब hydrogen किसी बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रो नेगटिव एलिमेंट से अटेयाच हो इसको बोलते हैं वह hydrogen acidic nature की होती है हमारे पास क्या शो करेगा acidic nature शो करेगा and if likewise I react three degree amine with this CS2 there will be no reaction कोई भी रेक्शन बच्चो नहीं हो पाएगी हमारे पास clear हो रही है फिर वही चीज़ अगर आपको laboratory में आपके जब perform करने जा रहे है तो आपको दे दे कोई mixture और बताइए इसमें वान क्या है टू क्या है थ्री क्या है 123 क्या है हमारे पास तो क्या करेंगे आप उसकी reaction करवा देंगे carbon diisulfide से तो carbon diisulfide से reaction करवाएंगे अगर तो black PPT बन रहे हैं और mustard oil smell आ रही है black PPT and mustard oil smell आ रही है तो definitely it is primary तो वह primary होंगे और अगर कुछ product बन रहा है reaction हो रही है बट कोई smell नहीं आ रही है कोई black PPT नहीं बन रहे है then it will be secondary और अगर बच्चो reaction start ही नहीं होई है तो फिर वो क्या होगा definitely 3 degree amine होगा ठीक है यहाँ पर हम alkyl group से reaction लिख रहे हैं आपको examples लिखनी है हमने जो आपको solution दे रखा है package का जो study material उसमें हमने alkyl group CH3 या C2H5 से reaction लिख रखी होगी आपको बच्चो exam में वो examples भी साथ में लिखनी है ठीक है यहाँ पर हम लिखेंगे तो time बहुत waste होगा हमारा हमने बहुत अभी आगे बात करनी है chapters की ठीक है झाल